ऑल राइट गाइस, क्या हाल चाल है आप सभी के। मेरा नाम अक्षय, देखो हमारा बहुत ही ज़्यादा प्यारा चैनल psychoprodigy. आप आए हैं हमारी B A B S C psychology, basically bachelors of psychology के अंदर आपके जो भी टॉपिक्स हैं इस सीरीज़ के अंदर उन्हें कवर कर रहे हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है जो कि आगे आने वाली सीरीज़ के अंदर आने वाला है, that is Indian psychology. अच्छा, बाय the way पूरी सीरीज़ का आपको नीचे मिल जाएगा लिंक, that is आपकी प्लेलिस्ट का। एंड इंडियन psychology के बारे में आज हम बहुत सी बातें करेंगे। फिलहाल today's video will be about the introduction to this and two major concepts that are Tridosha and Triguna. Now पहले ही मैं आपको बता दूं ये दोनों के दोनों सुपर इंपॉर्टेंट है। Super important for the fact कि ये काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं and this is some kind of a thing जो कि नियरली हर एक psychology के आपको कोर्स के अंदर दिख जाएगी। Now what is Tridosha, what is Triguna से पहले थोड़ा सा इंडियन psychology समझते हैं। हमने इंडियन psychology को हमेशा सोचा है सिन्हा के पर्सपेक्टिव में, है ना, हमारे कैलकाटा के अंदर जब हमारा psychology का पहला वो खुला, इन सब चीज़ों को। पर Indian psychology is something which dates way back than that. और जिन चीज़ों को हम हमारा हिंदुइज्म समझते हैं, ये तो हमारा रिलीजन है, it's not so much of a religion. In this video I would actually like to enlighten you about the fact, आप अगर अपने हिंदुइज्म को, जो कि I don't know आप सब हिंदुइज्म को फॉलो करते हो या नहीं फॉलो करते, but this particularly Indian psychology is predominantly about the Hinduism. बाद में हम बुद्धिज्म और जैनिज्म की भी शायद बात करेंगे, बुद्धिज्म तो फॉर श्योर करेंगे। So basically Indian psychology is something जिसको हमने आज तक सोचा है यार ये तो हमारा आ, वो है कल्चर है, कल्चर के अंदर तो क्या ही हो सकता है। पर आज की डेट में when we see that, that is some pure and pious applied psychology guys. कैसे? जैसे आपने हमेशा सुना होगा चक्रास के बारे में। Do you know chakra actually talk a lot about your existence and existential is therapy is some kind of therapy जिसके बारे में हम कितना रिसेंटली बात करते हैं। तो उस समय से एग्जिस्टेंस की बात हो रही है, जिस हम सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की हम बात करते हैं बहुत ज़्यादा psychology में, it is already present here in Indian psychology हज़ारों सालों से। ये TRIDOSHA TRIGUNA ये क्या है? ये बेसिकली स्ट्रक्चर्स ऑफ पर्सनालिटी है। जब हम पर्सनालिटी को टाइप अप्रोच, ट्रेट अप्रोच पढ़ते हैं, this is a great type approach and it also talks about a lot of elements of this world, right. So Tridosha and Triguna की आज हम बात करेंगे। और इंडियन psychology is something जो कि हम इन सब इंडियंस को ज़रूर पढ़नी चाहिए, because I honestly would tell you when I was preparing these lectures, या इससे पहले जब मैं पढ़ रहा था, I I actually looked on to some वो क्या कहते हैं उन्हें जो टीवी पे गुरुजी आते हैं और ज्ञान देते हैं, I actually looked at that ज्ञान जस्ट टू अंडरस्टैंड कि इंडियन psychology कह क्या रही है। एंड you won't realise कि all of that what they say is what we are gonna study. Difference क्या है, लोग आते हैं ताली बजा के चले जाते हैं, पर हम उसको एक्चुअली समझेंगे what does it mean, what is Indian psychology. Now सबसे पहले हम बात करेंगे TRIDOSHA एंड TRIGUNA की। भैया आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, हम थोड़ा बहुत ऊपर ऊपर से ही पढ़ेंगे, हम सारे एलिमेंट्स के अंदर नहीं जाएंगे कि कौन सा एलिमेंट क्या बात करता है, हम सिंपली इनको समझेंगे क्योंकि this is something जिसके एलिमेंट्स बहुत ज़्यादा नहीं पूछे जाएंगे। सो बेसिकली आपने पर्सनालिटी के बारे में तो कभी ना कभी सुना ही होगा। पर्सनालिटी क्या होता है? Relatively enduring characteristics of a person that makes him और her distinct from others, right. ये हमारा बेसिकली पर्सनालिटी होता है। अब पर्सनालिटी को ना जब भी हम समझते हैं तो हम उसको कैटेगराइज करने की कोशिश करते हैं। मैं चाहता हूँ कि ये गोलू है, ये बबली है, ये पिंकी है, है ना, और ये सपोज कोई भी एक्स वाई जी इंसान है। All of these people have various personalities. मैं चाहता हूँ इन सबको मैं एक तरीके से क्लासीफाई कर सकूँ। क्वेश्चन आता है क्लास फोर्थ एनवायरमेंटल Psychology साइंसेज में कि why do we classify things. So we basically classify things for the fact that it makes the study easier. तो यही क्लासिफिकेशन हज़ारों साल पहले महर्षि चरक ने करी थी। किसने? महर्षि चरक ने। और जब चरक ने किताब लिखी उसको उन्होंने नाम दिया चरक संहिता, जिसको इंग्लिश में हम संहिता लिखते हैं। तो it's actually nothing but Charak Samhita, just Charak Samhita. So basically this book talks बहुत कुछ अबाउट this. अच्छा, ऑल्सो योगिक प्रैक्टिसेस की तो हम बात करना ही भूल गए कि स्काई वगैरह की बात करेंगे, जो कि इतना ज़्यादा यूज़ होता है, बाहर के लोग पढ़ पढ़ के जाते हैं और हम खुद इंडियंस यूज़ नहीं करते। चरक संहिता, ठीक है, इन्होंने बेसिकली कॉन्सेप्ट दिया TRIDOSHA का। TRIDOSHA का, हर इंसान के अंदर तीन दोष होते हैं। There are some bad characteristics आप कह सकते हो। दोष इतना बैड वर्ड नहीं होता जब भी अभी हम इंडियन Psychology पढ़ रहे हैं। दोष is basically this is something which is inside you, आप दोष कह सकते हो, इट्स अ बैड थिंग, है ना। There are some three predominantly type of three different negative traits, right. कौन से कौन से होते हैं? हमारे सिंपल सी बात है, उनको हमने तीन नाम दिए, वात, पित्त और कफ। तो हमने तीन नाम दिए उन्हें, वात, पित्त और कफ। These are the three names that we have given them. वात, पित्त आपने हमेशा सुना होगा कि पित्त प्रकृति, कफ प्रकृति। अच्छा, वेरी इंपॉर्टेंट चीज in Indian Psychology, in Charak Samhita, personality के लिए जो शब्द यूज हुआ है that is प्रकृति। तो प्रकृति is nature and प्रकृति is personality also in Indian Psychology. अच्छा जी, अब ये वात प्रकृति, पित्त प्रकृति, कफ प्रकृति, बेसिकली ये तीन ट्रेट्स हैं। इनमें जो भी एक इंसान में एक पर्टिकुलर टाइम पर डोमिनेंट होता है, very important, when we talk about dominant we are saying each of them is present, but जिसकी सबसे हाईएस्ट क्वांटिटी है वो उस बंदे की पर्सनालिटी को गाइड करता है। What does that mean? That simply means कि, हाँ, that simply means कि a person who has highest वात, तो उसकी होगी वात प्रकृति। A person who has highest कफ, उसकी होगी कफ प्रकृति।
And a person who has highest pitta, तो उसकी होगी पित्तिक प्रकृति, राइट। काफ़ी ज़्यादा हम ऐसे संध्या वाली बातों में जा रहे हैं, ठीक है। अच्छा, for the fun fact, Charak Samhita basically हमारी मेडिसिन की बुक थी, ट्रेडिशनल बुक। अब तीनों पर्सनालिटी का मतलब क्या है यार? जो वात पर्सनालिटी वाले होते हैं, they are very fast and energetic, they are fast and energetic, ठीक है। सो वात प्रकृति वाले लोग कैसे हैं? जो फास्ट और एनर्जेटिक, एकदम से जल्दी जल्दी काम करते हैं, हर चीज़ में दे हैव हाई मोटिवेशन, आप उनको कहीं ना कहीं समझ सकते हो, they are like type A personality की तरह आप उन्हें कंसिडर कर सकते हो। हम्म, पर्सनालिटी की बात वैसे हम आगे जाके करेंगे। देन वी हैव कफ प्रकृति। कफ प्रकृति वाले are very calm and composed, people who are relaxed, people who are very sociable, who are like okay, it's okay, they don't take much stress, they are like very very subliminal, they are chilling, अपना जीवन में मज़े कर रहे हैं। फाइनली देयर इज पित्त प्रकृति वाले। अच्छा, पित्त प्रकृति वाले are the people who are intense and fiery. बड़े अच्छे शब्द हैं, इंटेंस एंड फायरी, मतलब ये लोग हमेशा एंग्री रहते हैं, हमेशा थोड़ा सा ऐसे गर्माहट में रहते हैं, हमेशा किसी से जब बातचीत कर रहे हैं, they are kind of impulsive and a little explosive. समझ रहे हो? आपने कभी ना कभी एक ऐसा बंदा देखा होगा जो बहुत ज़्यादा इरिटेबल होता है, है ना, बहुत जल्दी उसको एंगर आ जाता है, है ना, हर चीज़ को बहुत ज़्यादा सीरियसली ले लेता है। What is that? That is nothing but पित्त प्रकृति। तो ये तीन तरीके थे जो कि हमने किसके अंदर देखे, TRIDOSHA के अंदर। किसके अंदर? TRIDOSHA के अंदर। अब ये चीज़ हमने एक बात कर दी, त्रिदोष क्या होते हैं? वात, पित्त और कफ। वात प्रकृति वो होती है जिसमें वात जो है वो सबसे डोमिनेंट होता है। अच्छा, ये these are based on elements by the way, ठीक है, बॉडी के अंदर एलिमेंट्स की बात कही है। कौन से पांच एलिमेंट्स होते हैं भैया आपको पता है? इसको होमवर्क पर डालते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए what are the five elements which constitute human body. हम्म, आपको सबको पता ही होगा, नारुतो वारुतो में भी देखा था। अच्छा जी, now we have talked about vata, pitta and kapha. Now we will talk about another topic, एक और method. Imagine this, Indian tradition is so much into understanding human perspective that that हमने सिर्फ एक तरीका नहीं दिया, हमने दो दो तरीके दे रखे हैं, उल्टा हजारों तरीके और भी हैं, पर हमने उनके बारे में अभी स्टडी इतनी ज़्यादा करी नहीं है। So another type, another way of classifying Indian psychology के अंदर पर्सनालिटी इज TRIGUNA. अरे TRIGUNA के बारे में बहुत ज़्यादा बात हुई है, कई सारे हिंदू स्क्रिप्चर्स हैं जिनके अंदर बात होती है। TRIGUNA आर बेसिकली तीन एक इंसान के अंदर गुण हो सकता है। अगेन जस्ट लाइक दैट, ये गुण भी तीनों प्रेजेंट होते हैं, बस डोमिनेंस की बात होती है। और इनके नाम आपने कभी ना पढ़े होंगे, सतरजतम यानी रजस, सत्व और तमस।
हिंदी में हम तामसिक गुण, राजसिक गुण, सात्विक गुण कहते हैं। फन फैक्ट, सपोज आप नवरात्रि, आपको पता है अभी कुछ टाइम में होली के बाद नवरात्रे आने वाले हैं। When you go for Navratri, you know there are a lot of puja that we do. और पूजा के टाइम पे एक चीज़ होती है दुर्गा जी की, और जिसको जब आप पढ़ते हो तो उसके अंदर एक लाइन आती है कि सतरज तम के गुणों में फंसी है ये जान। सो सतरज तम के गुणों में फंसी है ये जान, that is we people are actually bound in all these three gunas, right. और ये तीन गुण जो भी हमारे में डोमिनेंट होता है वो हमारी पर्सनालिटी बताता है। जैसे कि सबसे पहले होते हैं सबसे अच्छे, सबसे काम, सबसे बेहतरीन, जिनको हम कहते हैं सत्व गुण। जिस इंसान में सात्विक गुण हाई होते हैं उन लोगों को मतलब they are very calm, they are hygienic, है ना, they are pure, they are truthful. Her positive चीज़ जो आप सोच सकते हो ना, that is highest in them. अच्छा, मैं आपको एक एग्जांपल दूं एक सात्विक इंसान का, तो that is Lord Ram. आप हम, हम सब जानते हो, हम उन्हें मर्यादा पुरुषोत्तम राम कहते हैं। मर्यादा पुरुषोत्तम, मर्यादा इज बाउंड्री, पुरुषोत्तम पुरुषों में सबसे बड़ा, जो जो बंदा अपनी बाउंड्रीज जानता है और सबसे is the manliest of the all man men, that is Lord Rama, right. तो सात्विक गुण किसमें होता है? जो लोग काम होते हैं, वेरी हाइजीनिक, हमेशा साफ रहते हैं, जो लोग अपने घर को साफ रखते हैं, प्योर होते हैं, दिल में कुछ काला नहीं है, किसी के बारे में गलत नहीं सोचते, है ना। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो इसके अंदर होती है और जो आपको लिखनी पड़ेगी, that is detached from materialistic world. Detached from materialistic world, very very important. ये एक पॉइंट है जो कि हमें डिफरेंशिएट करता है। अगर हमारे अंदर कई सारे सात्विक गुण हैं पर हम कई बार डिटैच नहीं होते मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड से। मटीरियलिस्टिक मतलब मोह माया से दूर होना, प्यार की अपेक्षा छोड़ देना, इस दुनिया को छोड़ देना, है ना, सारे ये क्या घर बार क्या दौलत सब कुछ त्याग के बैठ जाना। हम्म, आपको पता है राम जी ने छोड़ दिया था सीता माता को भी, he was so much detached from the whole world कि भैया अग्नि परीक्षा के बाद, that's the story for another day. Anyways, सात्विक गुण हमने पढ़ लिए। Now will talk about the राजसिक गुण, that is रजस गुण। अच्छा, राजसिक में राज आ रहा है, राज is what we rule, तो this is the highest in rulers, क्योंकि ऐसे पीपल आर ग्रीडी, ऐसे पीपल आर पावरफुल, है ना, ऐसे people are always wanting money, they are jealous of others, right, and they always want to achieve in their life, right. तो ऐसे लोग who want power in their life, ऐसे लोग जो पैसा चाहते हैं, जिनके अंदर थोड़ी ग्रीड है, थोड़ी लालसा है, मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड से अटैच्ड हैं, अटैच टू द, वो है डिटैच, सत्व सात्विक गुण वाले डिटैच्ड हैं, राजसिक गुण वाले अटैच्ड हैं।
सो भैया ऐसे लोग होते हैं रजस गुण वाले। Example example all the businessman, जैसे हम लेते हैं अंबानी का। अच्छा मैं ये सारे क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि हमारी बुक के अंदर भी एग्जाम्पल्स मैंने डाले थे, राइट। तो these people want money, these people crave money, these people have their own empires, right. तो दैट इज राजसिक गुण। Now finally we will talk about the last one which is tamasic गुण, and it's the worst of all. इसको हम तमस गुणा भी कहते हैं। तामसिक गुण is all the negative things, पर इसमें कहीं ना कहीं जब भी हम बात करते हैं तो काम और कंपोज की भी बात आई जाती है, बट बेसिकली ग्लूमीनेस है ना, depression, people who are like anxious, people who are neurotic, neurotic मतलब इमोशनली अनस्टेबल, ऐसे ऐसे जिनके करेक्टरिस्टिक ट्रेट्स होते हैं पीपल। और सबसे बड़ी बात, people who are lazy, who are unhygienic, these people have tamasic गुण विच इज हाईएस्ट। हमारा इंडियन ट्रेडिशन बहुत ज़्यादा बताता है कि कैसे हमारे वेज ऑफ ईटिंग एंड हमारे वेज ऑफ बीइंग डिसाइड्स कि हमारे अंदर कौन सा गुण डोमिनेंट होगा। जैसे कि suppose if we eat all the good vegetables, all the good fruits, will be high in सात्विक गुण। If we have all of the places around us hygienic, हम उसे साफ रखते हैं, हम अच्छी जगह पे रहते हैं, हम साफ साफ नहाते धोते हैं, we are high in सात्विक गुण which is very good for us, right, which is very good for us. वहीं on the other hand if we are gloomy, if we are lazy, हम देर से उठते हैं, कम कम सोते हैं, उल्टा सीधा खाते हैं, right, in that case what happens is कि भैया हमारे अंदर तामसिक गुण बहुत हाई होता है, that is not good, right. Also again मैं आपको हमेशा बताऊंगा कि ये तीनों के तीनों गुण अलग-अलग हर इंसान के अंदर प्रेजेंट होते हैं, अलग-अलग उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, किसके अंदर, क्वांटिटीज़ के अंदर प्रेजेंट होते हैं। सो, आज हमने दो तीन चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा बात करी, that is TRIDOSHA and another one is TRIGUNA. TRIDOSHA के अंदर हम बात करी थी वात प्रकृति, पित्त प्रकृति, कफ प्रकृति की। Then we talked about TRIGUNA, that is सात्विक, राजसिक एंड तामसिक गुण। हो सकता है कि कई जगहों पे इसके अंदर थोड़ी सी ज़्यादा डिटेल दे रखी हो, आपकी पीपीटीज वगैरह जो भी आप पढ़ रहे हो उसमें थोड़ी ज़्यादा डिटेल और हो सकता है, क्या हो सकता है जैसे प्रकृति वगैरह के अंदर एलिमेंट्स की बात कर दी हो, राजसिक गुण तामसिक गुण का कॉम्बिनेशन बता दिया हो कि सत्व और तमस गुण मिल जाएगा तो क्या होगा, राजसिक और तामसिक मिल जाएगा तो क्या होगा, but that is just extension of all this. आपके पास ये बेसिक नॉलेज होगी तो आप 90% चीज़ें जानते हो, वो 10% एक्स्ट्रा थोड़ा सा आप इसके ऊपर ज़रूर अप्लाई कर सकते हो बेस्ड ऑन आप कहाँ पढ़ रहे हो, क्या पढ़ रहे हो। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो, आई होप आप लोगों को वीडियो अंडरस्टैंडिंग में आई हो। इसके बाद जो हम अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे that will talk about the chakras, will talk about the various chakra, हमारा मूलाधार चक्र वगैरह कौन से चक्र होते हैं उनको समझेंगे, अच्छे से डिस्क्राइब करेंगे, और मैं यहाँ पे अपने नोट्स वगैरह भी खोलूंगा ताकि आप लोगों को हम अच्छे से समझा सकें। चलो इसी के साथ I will end today's lecture. I hope आप लोगों को अच्छा लगा हो। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए सी यू, टेक केयर। और टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर लो यार, टेलीग्राम पे बहुत सारे बच्चे अमेजिंग बातें करते हैं, PsychoProdigy यूट्यूब कम्युनिटी है। एंड तब तक के लिए बाय बाय।